आपके अपने YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज के video में हम लोग बात करने वाले हैं कि आफ्टर Class 10 आपके लिए कौन सा स्ट्रीम सबसे बेस्ट रहेगा, Science, Commerce या फिर Arts. तो दोस्तों, आज के video में हम लोग इसी टॉपिक में डिटेल में बात करेंगे। तो दोस्तों, video को पूरा देखें और अगर आप चैनल में नए हैं तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। Science, Commerce या Arts, ये एक आम कन्फ्यूजन है जिसका सामना सभी स्टूडेंट को Class 10 के बाद करना पड़ता है। तो अक्सर ऐसा देखा गया है कि ज़्यादातर स्टूडेंट्स Class 10 के बाद अपने फ्रेंड्स या पेरेंट्स के दबाव की वजह से अपना फील्ड चुन लेते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। बहुत कम स्टूडेंट आपको ऐसे मिलेंगे जो इस बारे में बिल्कुल क्लियर है कि उनको अपने लाइफ में क्या करना है और Class 10 के बाद उनको कौन सा स्ट्रीम चुनना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स Class 10 के बाद अपने फील्ड चुनने में बहुत कंफ्यूज होते हैं कि कौन सा फील्ड उनके लिए सही रहेगा, Science, Commerce या फिर Arts. लेकिन हर हाल में सही फील्ड को चुनना बहुत ही ज़रूरी है। करियर का सही चूज़ करना आपके ज़िंदगी के इम्पॉर्टेंट फैसलों में से एक है। सही वक्त पर सही फैसला करना बहुत कम वक्त में इंसान को सक्सेसफुल बना देता है और अगर किसी से ज़िंदगी के इस इम्पॉर्टेंट फैसले पर कोई गलती हो जाती है तो हो सकता है कि उसका पूरा लाइफ भी ख़राब हो सकता है। इसलिए स्टूडेंट को चाहिए कि वो अपने स्किल्स, इंटरेस्ट और एबिलिटीज़ के मुताबिक अपना फील्ड चूज़ करे। दोस्तों, आज हर फील्ड में आपको बहुत सारा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा, साइंस हो, कॉमर्स हो या Arts, सब में आपको बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा। बस आपको अपने इंटरेस्ट के मुताबिक अपना फील्ड डिसाइड करना है। तो साइंस करियर का बहुत सारा ऑप्शन देता है आपको, जैसे इंजीनियरिंग, मेडिकल और रिसर्च रोल्स। इसलिए साइंस पेरेंट्स और स्टूडेंट्स के लिए करियर का सबसे पसंदीदा ऑप्शन है। साइंस का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप Class 12 के बाद साइंस से कॉमर्स या Arts में भी आ सकते हो। यानी अगर आप इलेवन ट्वेल्व में साइंस लेकर पढ़े और आफ्टर ट्वेल्व आपको लगा कि आप साइंस लेकर आगे कंटिन्यू नहीं करोगे तो आप कॉमर्स या Arts, Arts भी जो है, कॉमर्स भी और Arts भी आप चुन सकते हो कॉलेज में। तो दोस्तों, अगर आप साइंस लेकर पढ़ोगे तो आपको केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी और मैथ्स लेकर आगे कंटिन्यू करना पड़ेगा, जो साइंस का बेसिक सब्जेक्ट है। और अगर बहुत सारा बच्चों को मैथ्स पसंद नहीं होता है तो आप मैथ्स को जो है ऑप्शन में भी रख सकते हो और फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी लेकर भी आगे कंटिन्यू कर सकते हो। दोस्तों, साइंस के बाद कॉमर्स दूसरा सबसे पॉपुलर ऑप्शन है और अगर आपको बिजनेस में इंटरेस्ट है या फिर आपको बैंकिंग सेक्टर में जाना है, आपको बैंक का कोई जॉब करना है या फिर आप प्राइवेट या पब्लिक सेक्टर में जाना चाहते हो, तो आपके लिए कॉमर्स सबसे सही ऑप्शन है। दोस्तों, साइंस और कॉमर्स के बाद आर्ट्स तीसरा सबसे बेहतरीन करियर ऑप्शन है। अगर आप क्रिएटिव हो और आपको नया-नया नॉलेज गेन करना बहुत अच्छा लगता है, या फिर आईएएस, आईपीएस या फिर कोई भी सिविल सर्विस का आप एग्ज़ाम देना चाहते हो, आपको कोई सरकारी नौकरी लेना है, या फिर आपको वीडियो क्रिएटर या फिर आपको जो है एक एडिटर बनना है, या फिर आप लॉयर वगैरह बनना चाहते हो, कोई भी सरकारी नौकरी में जाना चाहते हो, या आपको टीचर बनना है आगे ज़िंदगी में, तो दोस्तों आपके लिए आर्ट्स सबसे अच्छा ऑप्शन है। दोस्तों, क्लास 10 के बाद Science, Commerce और आर्ट्स को छोड़कर भी आपके पास बहुत सारा करियर ऑप्शन है जो आपको अपकमिंग वीडियोस में बताया जाएगा। तो अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दो ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और अगर आप Facebook या Instagram पे हैं तो आप मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा आईडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, क्योंकि वीडियो से रिलेटेड अपडेट मैं Facebook और Instagram दोनों जगह देता रहता हूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।